जीतूंगा मैं ये खुद से वादा करो, जीतूंगा मैं ये खुद से वादा करो, जितना सोचते हो उससे ज़्यादा करो।
Hello friends, welcome to Snowfood channel. हमारे चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिए। Thank you.
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये sweet डेजर्ट्स जो बहुत ही आसान है बनाने में। तो इसके लिए हमें लेना है यहाँ पर agar agar यानी कि चाइना ग्रास। तो इसको हम 20 ग्राम का लेना है। अगर आप आधा लीटर दूध डाल रहे हैं तो 20 ग्राम agar agar लीजिए यानी कि चाइना ग्रास लीजिए। इसको एक बोल में डालकर हम भीगने के लिए रख देते हैं। थोड़ा सा पानी डाल लीजिए, जितना ऊपर तक आएगा उतना पानी डालकर इसको पाँच मिनट तक भीगने के लिए रख देते हैं। तो अब चलिए एक बर्तन रख लेते हैं। तो स्टोव के ऊपर मैंने बर्तन रख लिया है। इसमें हम डालेंगे आधा लीटर दूध। दूध आप गर्म करके भी डाल सकते हैं या फिर कच्चा दूध भी डालकर गर्म कर सकते हैं। तो धीमी आंच पर मैंने दूध रख लिया है। एक और साइड हम एक और बर्तन में ये जो agar agar हमने भीगने के लिए छोड़ा था उसको डाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से पाँच मिनट में भीग चुका है। मीडियम फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे। तो पाँच मिनट तक हम इसको लो फ्लेम यानी मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। तो हिलाते हुए पकाइए। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से ये चिपक रहा है, इसका मतलब पक चुका है। एक साइड जो हमने दूध रखा था उसमें डाल लेंगे बस तीन से चार स्पून शक्कर। शक्कर आप कम भी डाल सकते हैं, अगर आप फीका खाना पसंद कर सकते हैं तो शक्कर कम कर दीजिए। तो ये जो हमने agar agar यानी कि चाइना ग्रास पका कर रखा था उसको इस दूध में, पके हुए दूध में हम डाल देंगे। ध्यान रहे कि जब ये डाला जाए तो फ्लेम को लो कर दीजिए, यानी कि दूध के फ्लेम को लो कर दीजिए। इसके बाद हल्के हल्के हाथों से मिलाते जाइए, मिलाते हुए इसको मिक्स कर दीजिए। तो इसको मिक्स करके हमें बस पाँच मिनट तक पकाना है। ये रेसिपी पकाने में बहुत आसान है, ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं रहेगी। तो आप देख सकते हैं बस पाँच मिनट तक हमें इसे पकाना है। इसके बाद इसको एक बोल में हम निकाल लेंगे। बोल में निकालने के बाद यहाँ पर हम डालेंगे Rooh Afza syrup six to seven spoon. अगर आपके पास रूह अफ़ज़ा सिरप नहीं है तो रोज़ सिरप भी डाल सकते हैं, यानी कि रोज़ शरबत डाल सकते हैं। इसको डालकर हम मिक्स कर देंगे। तो मिक्स करने के बाद अब हम इसको एक कंटेनर में ट्रांसफ़र कर देंगे। आपके पास राउंड कंटेनर है या फिर इस तरीके का कंटेनर है तो उसमें भी डाल सकते हैं। इसको कंटेनर में डालने के बाद आधा घंटे तक रूम टेम्परेचर पर रखिए। रूम टेम्परेचर पर रखने के बाद इसको और आधा घंटा हम फ्रिज में रख देंगे। अगर आप चाहें तो ऊपर से इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। तो कम्प्लीटली वन आवर हो चुका है। आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से जम चुका है, बहुत सॉफ्टी और स्पंजी बना है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल देंगे।
और सर्विंग करते वक्त आप इसको बोल में ट्रांसफ़र करके सर्व कीजिए, बहुत मज़ेदार और स्पंजी बना होगा। तो आप देख सकते हैं कितना स्पंजी बना है, टेस्टी भी है फ्रेंड्स। तो ज़रूर से आप इसको ट्राई कीजिए और हमारे चैनल को शेयर और लाइक कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.